नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। Patna में आज से नियम तोड़ने वालों की कोई खैर नहीं। राजद के प्रदेश कार्यालय में लगा ताला। आने वाले दो दिनों तक Bihar में आंधी पानी के बढ़े आसार। पंचायत चुनाव के आयोजन में देरी होना अब तय। corona की रोकथाम के लिए आज से इन नियमों का करना होगा पालन। तो चलिए जानते हैं अब खबरें विस्तार से। corona के रोकथाम के लिए आज से इन नियमों का करना होगा पालन। corona की बढ़ती रफ्तार को देखते हुए आज से सभी स्कूल कॉलेज समेत शिक्षण संस्थानों को अठारह अप्रैल तक बंद रखा जाएगा। सभी सिनेमा हॉल में पचास और रेस्टोरेंट में पच्चीस प्रतिशत से कम लोगों के जाने की अनुमति होगी। पार्क और सार्वजनिक स्थान पर मास्क लगाने, धार्मिक स्थल पर आम लोगों के लिए बंद करने जैसे फैसले लिए गए हैं। इसके साथ ही आज से सरकारी कार्यालय में वरीय अधिकारी शत प्रतिशत आएंगे, लेकिन बाकी तैंतीस प्रतिशत क्षमता के साथ कार्यालयों का संचालन होगा। हालांकि लागू किए गए नियमों में आवश्यक सेवाएं जिसमें पुलिस, अस्पताल, दूध की व्यवस्था पहले की तरह ही लागू रहेगी। प्राइवेट कंपनियों में भी तैंतीस प्रतिशत की क्षमता के साथ कर्मचारी आएंगे। हालांकि औद्योगिक विभाग में ये नियम लागू नहीं होगा। सार्वजनिक स्थल पर निजी या सरकारी कार्यक्रम का आयोजन अब नहीं होगा। अंतिम संस्कार में पचास, शादी विवाह में दो सौ और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में पचास प्रतिशत लोगों को बिठाने का आदेश जारी किया गया है। इसके साथ ही शाम सात बजे के बाद सभी दुकानों को बंद करने के भी आदेश हैं। आने वाले दो दिनों तक Bihar में आंधी पानी के बड़े आसार। Bihar के कई जिलों में बीते दिन आंधी पानी जैसा माहौल देखने को मिला, जिसके बाद Bihar के कई जिलों का मौसम सुहावना हो गया है। Patna समेत सूबे के अलग अलग शहरों में बादल छाए रहे हैं, जिसके बाद गर्मी से लोगों को राहत मिली है। Patna का अधिकतम तापमान छह डिग्री जबकि गया का दो डिग्री तक नीचे देखने को मिला है। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे की बात करें तो पूर्णिया में सबसे ज्यादा सोलह मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। कदवा में बारह मिलीमीटर और भीमनगर में ग्यारह मिमी बारिश दर्ज की गई है। मौसम विभाग का कहना है कि दो तरफा हवाओं की स्थिति से अगले दो दिनों तक आंधी पानी की स्थिति बने रहने के आसार हैं। एक्ट में संशोधन के बाद ही अब हो पाएगा पंचायत चुनाव। पंचायत चुनाव पर लगा ग्रहण खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। पंचायत चुनाव में ई वी एम को लेकर रस्साकसी का माहौल देखने को मिल रहा है। इस रस्साकसी की वजह से Bihar में समय पर पंचायत चुनाव होने की संभावना कम होती जा रही है। बता दें कि पंचायतों का कार्यकाल जून महीने में ही खत्म हो रहा है। खबरों की माने तो पंचायत चुनाव को लेकर ई वी एम का मामला सुलझ नहीं पाया तो पंचायतों के कामकाज को सुचारू रूप से चलाना मुश्किल हो जाएगा, जिसके बाद एक वैकल्पिक व्यवस्था की भी अब जरूरत होगी। ऐसे में साल दो हज़ार छह में बने पंचायती राज एक्ट में संशोधन अनिवार्य होगा, जिसके बाद इस बात की भी अब संभावना बनती दिखाई दे रही है कि सरकार पंचायती राज एक्ट दो हज़ार छह में संशोधन के लिए अध्यादेश ला सकती है। Bihar के लिए कई ट्रेनों का परिचालन हुआ शुरू। corona की दूसरी लहर ने Bihar सरकार के साथ साथ केंद्र सरकार की परेशानी भी बढ़ा दी है। corona की लहर को देखते हुए ही देश के अन्य शहरों में रह रहे Bihar झारखंड के लोग अब अपने घर आने लगे हैं। ऐसे में सभी प्रमुख स्टेशनों पर यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग सहित इसके रोकथाम के लिए हर संभव कोशिश की जा रही है। इसके साथ ही Bihar वासियों के लिए मुंबई में ट्रेन उपलब्ध नहीं होने की बात का भी जी एम ने खंडन किया है। इसके साथ ही जी एम ने यह भी बताया है कि पहले से लगभग एक सौ अस्सी स्पेशल ट्रेनें चल रही हैं। इसके अलावा मुंबई से सत्रह स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। हालांकि corona को ध्यान में रखते हुए उन्होंने यह भी साफ किया है कि corona नियंत्रण और सफर के दौरान किसी आपात स्थिति से निपटने के लिए रेलवे ने हर दो सौ किलोमीटर पर एक स्टेशन पर सभी व्यवस्था करने का निर्देश दिया है। Bihar में corona के मिले दो हज़ार से ज्यादा मामले। देश और Bihar में corona संक्रमितों के मामले डराने लगे हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार Bihar में कुल दो हजार एक सौ चौहत्तर नए मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या दो लाख छिहत्तर हजार चार पर पहुंच चुकी है। वहीं सबसे ज्यादा प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो Patna में छह सौ इकसठ मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही गया में एक सौ इक्यानवे और वहीं भागलपुर में एक सौ तिरसठ मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही अगर हम बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में ठीक हुए मरीजों की बात करें तो कुल मिलाकर तीन सौ अठारह मरीज ठीक हुए हैं और अब ठीक होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर दो लाख पैंसठ हजार अड़तालीस पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अब Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या नौ हजार तीन सौ पैंतीस पर पहुंच गई है। आज Bihari Birthday Special में हम बात करेंगे Kavita Roy की। Bihar में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है। समय समय पर Bihar वासियों ने अपनी प्रतिभा का प्रमाण पेश करके देश के साथ साथ अलग अलग मोर्चे पर Bihar का नाम भी रोशन किया है। इस क्रम में हम आज बात करेंगे Bihar के हाजीपुर जिले में आज ही के दिन साल उन्नीस सौ अस्सी में जन्मी Kavita Roy के बारे में। Kavita Roy एक पूर्व एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर हैं जिन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया। उन्होंने अपने क्रिकेट इतिहास में वनडे इंटरनेशनल खेला। वह दाएं हाथ की बल्लेबाज हैं और दाएं हाथ की मध्यम गति की गेंदबाजी भी करती हैं। Patna में आज से नियम तोड़ने वालों की कोई खैर नहीं। आज से राजधानी Patna में नियम तोड़ने वालों के खिलाफ सख्ती बढ़ाई जा रही है, जिसके तहत नियम तोड़ने वालों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। दुकानों को भी सील किया जाएगा। जिसके बाद आज से Patna में corona से बचाव के मानकों का उल्लंघन होने पर आपके खिलाफ कड़ा एक्शन लिया जाएगा। दुकानों को सील किया जाएगा। इसके अलावा गाड़ी चालकों पर गाइडलाइंस का फॉलो नहीं करते हैं तो उनकी गाड़ियों को भी जब्त किया जाएगा। डी एम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि सभी एस डी ओ को सरकार द्वारा जारी आदेश का पालन कराने का निर्देश दिया गया है। शाम सात बजे के बाद दुकानों को बंद किया जाएगा। इसका अनुपालन एस डी ओ की तरफ से गठित टीम और थानाध्यक्ष करवाएंगे। मास्क जांच अभियान के काम के लिए अठारह टीमों का गठन भी किया गया है। विधानसभा में उत्पात मचाने वालों के खिलाफ होगी ऐतिहासिक कार्रवाई। तेईस मार्च को विधानसभा में बजट सत्र के दौरान हुए वाकये ने लोकतंत्र को शर्मसार कर दिया था। हालांकि इस कारण पक्ष और विपक्ष साथ ही पुलिस की कार्रवाई पर फिर से सवाल उठाए जाने लगे हैं। हालांकि अब विधानसभा में हुए वाकये पर आचरण समिति ने संज्ञान लिया है। समिति ने साफ किया है कि बजट सत्र के दौरान विधानसभा में मारपीट के दोषी पुलिस कर्मियों के साथ साथ मर्यादा भंग करने वाले विधायकों को भी बख्शा नहीं जाएगा। अगर दोषी पाए गए तो उन पर भी कार्रवाई होगी। इसको लेकर रामनारायण मंडल ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि सदन की गरिमा का ख्याल रखना सभी सदस्यों का दायित्व है। अब यह बताना जल्दीबाजी होगी कि कार्रवाई कब होगी।
महाराष्ट्र से आज पहुंचने वाली स्पेशल ट्रेन में जांच के दिए गए आदेश। कोरोना को देखते हुए मुंबई से आज स्पेशल ट्रेन Bihar पहुंचने वाली है। ट्रेन से आने वाले यात्रियों की जांच के लिए Patna प्रशासन ने पूरी तैयारी पूरी कर ली है। इसके तहत सभी यात्रियों की जांच की जाएगी, उसके बाद ही उन्हें जाने की अनुमति दी जाएगी। हालांकि जांच में कोई परेशानी ना हो, इसको लेकर प्लेटफॉर्म एक पर जांच के लिए पंद्रह काउंटर बनाए गए हैं। हर कोच के यात्रियों के लिए अलग से व्यवस्था भी की गई है, जिसके तहत अगर बीमारी की पुष्टि हुई तो उन्हें आइसोलेशन सेंटर लाया जाएगा, जहां परीक्षण के बाद अगर जरूरत महसूस हुई तो उन्हें क्वारंटीन भी किया जाएगा या उन्हें फिर बस स्टैंड से ले जाया जाएगा, जहां से उन्हें गंतव्य के लिए रवाना किया जा सके। प्राइवेट स्कूल की मनमानी पर मौन दिखे मुख्यमंत्री नीतीश। कोरोना के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन करवाया गया था, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज से तीस अप्रैल तक लागू होने वाले नियम के साथ ही शिक्षण संस्थानों पर अठारह अप्रैल तक ताला लगाने जैसे फैसलों को जारी किया है। वहीं इस दौरान मुख्यमंत्री से पूछा गया कि पिछली दफा सभी बड़े स्कूलों ने बिना पढ़ाई किए ही जबरन फीस लिए, क्या सरकार फीस माफी पर कोई पहल करेगी? तो उन्होंने शिक्षा मंत्री विजय चौधरी पर ये सवाल फेंक दिया। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने कहा कि हमने निजी स्कूल के प्रबंधकों के साथ मीटिंग की, लेकिन फीस वसूली को लेकर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। बंगाल चुनाव के बीच प्रशांत किशोर का ऑडियो हुआ वायरल। बंगाल चुनाव में जहां मशहूर रणनीतिकार प्रशांत किशोर ममता बनर्जी का साथ दे रहे हैं, वहीं अब भाजपा की तरफ से प्रशांत किशोर का एक ऑडियो शेयर किया गया है, जिसमें प्रशांत किशोर यह बोल रहे हैं कि मोदी भगवान है। यह वाकया क्लब हाउस चैट का है, जहां उनसे पूछा गया कि इतना मैसिव इकोनॉमिक क्राइसिस में मोदी के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। इस पर प्रशांत किशोर ने जवाब देते हुए कहा कि मोदी का एक कल्ट पूरे देश में बन गया है। पच्चीस परसेंट लोगों को मोदी में भगवान दिखता है। बंगाल में हिंदी भाषी मोदी का कोर वोटर है। बंगाल में एंटी इनकम्बेंसी स्टेट के खिलाफ है, सेंट्रल के खिलाफ नहीं है। जिसके जवाब में प्रशांत किशोर ने अपना बयान जारी किया है और कहा है कि भाजपा हमारे क्लब हाउस चैट का पूरा ऑडियो रिलीज करे, सिर्फ एक हिस्सा नहीं। राजद के प्रदेश कार्यालय में लगा ताला। कोरोना संक्रमण का मामला लगातार बढ़ता जा रहा है। इसी को देखते हुए सरकार की तरफ से जरूरी दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, जिसके तहत सरकार ने शिक्षण संस्थान और धार्मिक स्थल पर ताला लगा दिया है। जिसके बाद अब राजद पार्टी कार्यालय में मीडिया के साथ बाहरी लोगों के आने जाने पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। अंदर जाने की अनुमति बस उन्हीं लोगों को है जो प्रतिदिन पार्टी के कार्यालय के अंदर जाते हैं। इसके अलावा सभी के लिए पार्टी कार्यालय के गेट बंद कर दिए गए हैं। शनिवार को सुबह से ही पार्टी दफ्तर में सन्नाटा पसरा रहा है। आज वानखेड़े स्टेडियम में एक दूसरे के आमने सामने होगी दिल्ली और चेन्नई। I P L season की शुरुआत हो गई है, जहां बीते दिन खेले गए मैच में मुंबई ने रिकॉर्ड कायम करते हुए हार का सामना किया। वहीं आर सी बी को पहली जीत मिली, जिसके बाद आज चेन्नई और दिल्ली एक दूसरे से भिड़ने वाले हैं, जहां एक और सी एस के महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में चौथी बार खिताब अपने नाम करने के इरादे से, तो वहीं दूसरी तरफ सीजन के सबसे युवा कप्तान ऋषभ पंत के नेतृत्व में दिल्ली पहली ट्रॉफी जीतने के मकसद से उतरेगी। चेन्नई और दिल्ली के बीच ये मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। इस मुकाबले में टॉस शाम सात, जबकि इसके आधे घंटे बाद मैच की शुरुआत होगी। इस मैच का सीधा प्रसारण Star Sports one, Star Sports two, Star Sports one Hindi पर देखा जा सकता है। इसके साथ ही डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर मुकाबले की लाइव स्ट्रीमिंग उपलब्ध रहेगी।
कविता कौशिक ने बिग बॉस को बताया फेक। पिछले सीजन में ही चंद्रमुखी चौटाला के किरदार से famous T V actress Kavita Kaushik Bigg Boss के घर में देखने को मिली थी। हालांकि वो शो से बीच में ही एविक्ट हो गई थी। वहीं अब कविता ने बिग बॉस को लेकर ही अपना बयान जारी किया है। हाल ही में एक फैन ने लिखा कि आपको बिग बॉस नहीं करना चाहिए था, मुझे नहीं पता, लेकिन इसने आपकी इमेज को बहुत नुकसान पहुंचाया। मैं आपका बहुत फैन हूं और आपके लिए जीवन में बहुत सारी अच्छी चीजों की कामना करता हूँ। जिस पर कविता ने लिखा है कि ये ठीक है, वो कहते हैं ना कि एक बार आपकी इमेज खराब हो जाए तो आप मुक्त हो जाते हैं। मैं उन लोगों को बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देती जो किसी को फेक रियलिटी शो में देखकर प्यार या नफरत करते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आज चेन्नई और दिल्ली के बीच खेले जाने वाले मुकाबले में किसको जीत मिलेगी? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बिहार से जुड़े खबरों को देखते रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।